नमस्कार, exotic web media digital channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ और हेल्थ अवेयरनेस सीरीज़ के कार्यक्रम में आज हमारे साथ यहाँ पे उपस्थित है DR ANITA SHAH, जो gynecologist डॉक्टर है। अनीता जी, आपका स्वागत करती हूँ हमारे स्टूडियो में। और आज का जो हमारा सब्जेक्ट है, टॉपिक है, वो है महिलाओं को जो ज़्यादातर समस्या होती है मेनोपॉज आने के बाद या मेनोपॉज से। तो मेनोपॉज और उसकी समस्याएं, उसके बारे में हम आज बात करेंगे और जो भी इसके रिलेटेड जो तकलीफ़ें हैं उनको कैसे तकलीफ़ आप दूर कर सकते हैं, इसी के बारे में हमारे ये जो अनीता जी यहाँ पे उपस्थित है वो जानकारी देने वाले हैं। पर ये महिलाओं को ज़रूर पता होना चाहिए कि मेनोपॉज से जुड़ी जो भी बातें हैं, मेनोपॉज आता है तब क्या होता है, मेनोपॉज से क्या तकलीफ़ें होती है, मेनोपॉज आने के बाद आपको क्या करना है, तो ये सब जानना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो सभी जो महिलाएं हैं उनके लिए आज हमने ये कार्यक्रम आयोजन किया है और अनीता जी यहाँ पे उपस्थित है, जानकारी देंगे। लेकिन उससे पहले मैं एक और बात बताना चाहती हूँ कि exotic web media digital channel ऐसे ही अवेयरनेस कार्यक्रम हमेशा करती आई है और अभी भी, अ, ये जो हेल्थ अवेयरनेस की पूरी सीरीज़ चल रही है उसी में बहुत सारे लोग जुड़े हैं, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस भी आते हैं, पर काफ़ी सारे लोगों ने हमें प्रोत्साहित किया है। अभी तक जो हमारे, अ, दर्शक है वो 35 लाख से ऊपर हमारे दर्शक हो चुके हैं पूरे सोशल मीडिया पे। तो उन सभी का मैं धन्यवाद करती हूँ और आभार व्यक्त करना चाहती हूँ, क्योंकि यही माध्यम से मैं आपको, अ, डायरेक्ट बोल सकती हूँ कि आपने बहुत ही हमें प्रेरित किया है और ऐसे ही हमें प्रेरित करते रहिए। तो और भी, और ये जो चैनल है वो digital channel है, सोशल मीडिया चैनल है, जैसे like electronic media, print media एक अलग, अ, मीडिया है, लेकिन ये जो है वो digital मीडिया है। Digital मीडिया का कंसेप्ट लोगों को अभी पता नहीं चला है कि ये digital मीडिया क्या है। तो सोशल मीडिया पे ये चैनल आपको आप देख सकते हैं, टीवी पे नहीं देख सकते, आप सिर्फ सोशल मीडिया पे इस चैनल को देख सकते हैं, यानी कि website, YouTube, Facebook, Instagram, जितनी भी सोशल साइट्स है उस पे आप देख सकते हैं। और चैनल देखने के लिए आपको Facebook PAGE जो है हमारा वो like कर दीजिएगा और YouTube चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ में website है उसकी भी विजिट करिए, तो आपको पूरी, अ, जितने भी डेली हमारे जो कार्यक्रम रहते हैं, डेली news रहते हैं वो सब आपको उसमें देखने को मिल सकते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है मेनोपॉज और उसकी समस्याएं, तो मैम आपका पहले हम थोड़ा सा इंट्रो करवाएंगे हमारे दर्शकों को, क्योंकि आप सूरत से है, gynecologist डॉक्टर है और काफ़ी सालों से प्रैक्टिस कर रही है, तो आपके बारे में थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए।
सबसे पहले तो थैंक you very much, आभार, शुक्रिया यामिनी आपका।
जी जी
आ, मुझे ये माध्यम से एक अवेयरनेस लोगों में फैलाने के लिए एक मौका दिया है।
जी,
I am really very much thankful to you.
thank you thank you.
मैं DR ANITA SHAH, मैं gynecologist हूँ। लास्ट थर्टी थ्री इयर्स से मैं सूरत में प्रैक्टिस कर रही हूँ और मैं सूरत की हमारी गायनिक सोसाइटी की प्रेसिडेंट बन चुकी हूँ।
जी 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 हाँ,
हमारी सूरत का मेडिकल कंसल्टेंट एसोसिएशन की सेक्रेटरी बन चुकी हूँ।
बहुत बढ़िया।
जो मेनोपॉज के प्रॉब्लम के बारे में यामिनी ने आपको बताया, उसका हमारा एक पूरा ऑल india का इंडियन मेनोपॉज सोसाइटी है, उसका सूरत चैप्टर मैंने 2004 में सूरत में चालू किया है और अभी मैं हमारी ये इंडियन मेनोपॉज सोसाइटी की नेशनल लेवल की सेक्रेटरी भी हूँ और बहुत सारी कॉन्फ्रेंस अरेंज की है, बहुत सारी ऑल india लेवल पे बहुत सारे प्रोग्राम्स हम इस तरह से करते हैं।
जी जी, बहुत ही बढ़िया। तो जी जी
और हमारी इंडियन मेनोपॉज सोसाइटी का मेन मोटो ही ये है कि पब्लिक में अवेयरनेस फैलाने का रिगार्डिंग मेनोपॉज, क्योंकि मेनोपॉज के बारे में बहुत सारी गैर मान्यताएं होती है, बहुत सारे मिथ्स होते हैं और उसकी वजह से लोगों में बहुत सारी परेशानियां होती है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल, परेशानी होती है, सही बात है। मतलब बिना गाइडेंस के भी लोग कुछ ना कुछ करते हैं, उसी से भी बहुत सारी तकलीफें झेलनी पड़ती है।
यस,
तो आज मतलब हमारे चैनल भी यही चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो भी चीज़ की परेशानी है वो हमारे माध्यम के द्वारा उनको मार्गदर्शन मिले और सही जगह पे वो ट्रीटमेंट या सही जगह पे अपना करवाए।
राइट राइट राइट।
जी मैम बताइए।
मेनोपॉज यानी रजोनिवृत्ति ये स्त्री के जीवन की संध्या है।
जी
जैसे हम बोलते हैं कि लड़की को मासिक आना शुरू होता है, उसको हम मेनार्की बोलते हैं हमारी भाषा में।
जी
तो एक स्त्रीत्व की शुरुआत है। तो ये मेनोपॉज यानी रजोनिवृत्ति ये स्त्रीत्व का अंत उसको गिना जाता है।
बिल्कुल
अभी ऐसा है, ऐसा मेनोपॉज यानी एक पर्टिकुलर डे या पर्टिकुलर डेट नहीं है, पर लोगों स्त्री को एक साल तक यानी बारह महीना तक माहवारी नहीं आती है, तो उसके लिए हम रिट्रोस्पेक्टिवली कह सकते हैं कि उसको मेनोपॉज आ गया है।
बिल्कुल। जी आ गया है। जी
यूजुअली अपने देश में मेनोपॉज लगभग 47-48 इयर्स पे आता है, पर उसकी रेंज हम देखें तो 45 टू 55 इयर्स की होती है।
जी जी
यूजुअली क्या है कि हमको लगेगा कि मेनोपॉज कैसे आता है।
जी।
अभी स्त्री के शरीर की रचना आप देखेंगे,
वो तो मैम ठीक है, मेनोपॉज कैसे आता है वो तो हम बाद में बात करेंगे, लेकिन मेनोपॉज है क्या वो पहले हमारे दर्शकों को बताना जरूरी है, क्योंकि काफ़ी सारी महिलाओं को मेनोपॉज क्या है वो ही नहीं पता है।
हाँ, यानी मैं बारह महीना मासिक एक बार आपका रुक जाता है तो आपको मेनोपॉज आ गया ऐसा कहा जाता है।
जी। जी।
अभी मेनोपॉज के आगे वाले जो पाँच छः साल होते हैं उसमें भी थोड़े हार्मोन की कमी की वजह से चेंजेस आते हैं, उसको हम पेरीमेनोपॉजल फेज बोलते हैं। और मेनोपॉज आने के बाद का जो समय गाला होता है उसको हम पोस्ट मेनोपॉज ऐसा बोलते हैं। अभी यूजुअली क्या है कि जैसे मेनोपॉज के दरमियान अंडाशय की जो प्रक्रिया होती है, स्त्री में जो अंडाशय होते हैं उसके दो फंक्शन होते हैं, एक वो बीज, स्त्री बीज पैदा करने का और दूसरा एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स पैदा करने का।
जी।
अभी जैसे जैसे औरत की एज बढ़ती है, ये अंडाशय की कार्य करने की क्षमता धीरे धीरे कम होती जाती है और मेनोपॉज के, मेनोपॉज आने पे ये अंडाशय का हार्मोन प्रोडक्शन जो होता है वो बिल्कुल बंद हो जाता है। तो उसकी वजह से स्त्री में बहुत सारी तकलीफें आती हैं, शारीरिक, मानसिक, सांवेगिक बहुत सारी तकलीफें आती है।
जी।
अभी ये उम्र में यूजुअली क्या है कि स्त्री वैसे भी एक कुटुंब की स्त्री एक दरी समान होती है। अभी जैसे उम्र बढ़ती है ये मेनोपॉजल उसकी वजह से शरीर में उसको जो जो तकलीफें आती है तो उसकी वजह से वो बहुत घबरा जाती है कि अभी मैं क्या करूं, पहले मैं कितना घोड़े की तरह दौड़ के पूरा काम कर लेती थी, अभी मैं कितनी धीरी पड़ गई हूँ, उसको ऐसा लगता है।
जी। जी। जी।
बहुत सारे अलग अलग, ऐसा नहीं है कि मेनोपॉज यानी खाली मासिक स्राव बंद होता है बस, that is not the only thing, पर उसके साथ साथ दूसरे दूसरे बॉडी के सब सिस्टम पे उसकी असर होती है।
वो नहीं। जी जी। असर होती है।
तो उसकी वजह से ये सब नॉलेज स्त्री को होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नहीं तो क्या होता है कि वो घबरा जाती है कि ये मेरे शरीर में क्या चेंजेस होते हैं, अभी मैं क्या करूं, इस किसको बताऊं।
होना ज़रूरी है। जी जी जी। चेंजेस हो रहे हैं। जी जी जी।
तो उसकी वजह से ये सब नॉलेज हमारे औरतों को देना बहुत ज़रूरी है।
होना ज़रूरी है। जी मैम, तो हम बात करेंगे कि मेनोपॉज क्या है वो तो आपने बता दिया, बट मेनोपॉज कैसे होता है, मतलब उसके लक्षण क्या होते हैं वो हमारे अ, महिला दर्शकों को हम बताएंगे।
अभी यूजुअली मेनोपॉजल जो चेंजेस लेडीज़ में होते हैं तो उसमें सबसे पहले तो एक होता है वेट गेन होता है, वजन बढ़ने लगता है। बहुत सारी औरतों को ऐसा लगता है कि मैं तो कुछ इतना खाती नहीं हूँ, पीती नहीं हूँ, फिर भी मेरा वजन बढ़ने लगता है। स्पेशली पेड़ू के भाग में और हिप्स के भाग में फैट डिपोजिशन होता है तो वजन बढ़ने लगता है।
अभी उसको कंट्रोल तो अपन उसको पूरा रोक तो नहीं सकते हैं, पर उसके कंट्रोल करने के लिए हम अपना डाइट प्रॉपर ले सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं, तो उसको हम अपना वेट गेन रिडक्शन तो रिडक्शन कर सकते हैं वेट गेन में, या तो उसको हम लेवल पे कंट्रोल कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
क्योंकि आप जानते हो कि वे वजन बढ़ने से खाली शरीर की अ, शरीर कदरूपा होता है या अपने को अच्छा नहीं लगता है, वो अलग बात है, पर उसके साथ साथ so many metabolic disorders like hypertension, diabetes, वो सब भी, हार्ट डिजीज, वो सब भी उसका होने का चांसेस होता है। तो इसके लिए वजन कंट्रोल करना बहुत ही ज़रूरी है।
जी।
दूसरा, औरतों को ऐसा लगता है कि छोटी-छोटी बातों में गुस्सा आ जाता है, इरिटेबिलिटी हो जाती है, डिप्रेशन आता है, नर्वसनेस आता है, छोटी-छोटी बाबत में बुरा लग जाता है कि मेरी बेटी ने मुझे ये नहीं बताया, मेरी बहू ने ऐसा नहीं कहा, या तो मेरी जेठानी ने ऐसा क्यों किया।
जी। जी।
इस तरह से छोटे-छोटे चीज़ में अपने दिल को बहुत बुरा मानने लगती है।
जी। जी।
तो ये जब ये सब भी वो मेनोपॉजल एज के लक्षण हैं। डिप्रेशन आता है और डिप्रेशन और नर्वसनेस इतने हद तक आ जाता है कि औरतों को सुसाइडल टेंडेंसी भी आ जाती है।
ओ।
तो इसके लिए यूजुअली उसके हस्बैंड को, उसके फैमिली मेम्बर्स को भी ये चीज़ जानना ज़रूरी है कि जब मेरी मम्मी या मेरी वाइफ उसको जब मेनोपॉजल चेंजेस आते हैं तो इसका जो दिमागी हालत, मानसिक जो हालत होती है, थोड़ी नाजुक होती है, तो उसको किस तरह से सपोर्ट करना, so that is also very very important.
जी। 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 जी, जी, जी।
दूसरी आगे अपन देख अपन देखेंगे तो अ, मासिक में बहुत सारी चेंजेस आते हैं, मासिक में अनियमित।
जी। बट ये अ, कितनी एज से स्टार्ट होता है?
यूजुअली मैंने आपको बताया वैसे कि जो पेरीमेनोपॉजल फेज हम बोलते हैं 40 टू 45 इयर्स जो होते हैं, उन दरमियान मासिक की अनियमितता शुरू हो जाती है।
जी। जी। जी।
किसी किसी को मासिक जल्दी आने लगता है, किसी को ज़्यादा आने लगता है, किसी को बहुत क्लॉट्स यानी गट्ठे गट्ठे गिरने लगते हैं, लंबे काफ़ी दिनों तक चालू रहता है, जल्दी जल्दी आता है। तो यूजुअली क्या होता है कि मोस्ट ऑफ द लेडीज़ ऐसा मान लेती है कि अब मारू अभी मेरा मासिक जाने वाला है तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है।
जी। प्रॉब्लम हो रहा है।
Of course we know that it is one of the very commonest symptom कि मासिक जब मेनोपॉज आने वाला होता है उसके आगे वाले पाँच सात साल में ये मासिक में अनियमितता आती है, पर gynecologist के पास चेकअप करा के दूसरी कोई कमी नहीं है वो एक बार रूल आउट हो जाए, उसके बाद ही खाली इतना पकड़ के बैठे रहना कि ये मासिक जाने वाला है या मेनोपॉज आने वाला है उसकी वजह से ऐसा है।
जी। जी।
तो उसके लिए हम यामिनी बहन सबको ऐसा सलाह देते हैं कि जब भी ये मासिक की अनियमितता आए, बहुत सारी अपनी औरतों में तकलीफ ये होती है कि हम डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर कुछ बताएंगे तो हमको परेशानी ज़्यादा होगी।
हाँ। जी। उससे ही वो घबरा जाती है, पहले उससे ही घबरा जाते हैं, डॉक्टर जाने के लिए ही जल्दी को बिल्कुल, बिल्कुल।
यस, राइट, इसीलिए जाना पसंद नहीं करते हैं। पर हम हमेशा चाहते हैं कि prevention is better than cure, हमेशा पानी पहला पाल बांधनी चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उसके लिए जब भी औरत को इस प्रकार की तकलीफें आए तो उसके अपने फैमिली डॉक्टर को पहले कंसल्ट करना चाहिए।
जी, जी।
फैमिली डॉक्टर अपने gynecologist के पास उनको भेजेंगे, gynecologist उनके पास प्रॉपर हिस्ट्री लेके उसका चेकअप करेंगे, क्लिनिकल एग्जामिनेशन करेंगे, उसमें उनको गर्भाशय का मुख, योनि मार्ग, वो सब चीज़ देखने में मिलेगी।
जी। जी।
कुछ गर्भाशय के मुख पे कुछ गांठ है या दूसरा कोई छाले है तो वो उसके बारे में पता चलेगा। उसके बाद में उनका सोनोग्राफी कराएंगे। सोनोग्राफी के जरिए गर्भाशय की दीवार की थिकनेस, अंडाशय के बाबत में नॉलेज मिलता है और साथ-साथ में ज़रूर लगता है तो वो हिसाब से आपको डॉक्टर गाइड करेंगे कि इनका मान लो सोनोग्राफी करें, उसमें गर्भाशय की दीवार बहुत जाड़ी बताते हैं या कोई गर्भाशय में गांठ बताई जाती है तो उसके मुताबिक उसका किस तरह से इलाज करना चाहिए वो बताएंगे, तो उस तरह से फिर उनका इलाज होगा।
जी। जी। पता चलता है।
मान लो ये सब करने में कुछ नहीं मिलेगा, सब कुछ नॉर्मल मिलेगा, तो फिर अपने gynecologist सलाह देंगे कि ये मासिक जाने की प्रक्रिया है, उसकी वजह से ऐसा हो रहा है, तो इसमें कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है।
जी। जी।
अगर ज़्यादा ब्लीडिंग होता है तो थोड़ा सा ब्लीडिंग कंट्रोल करने के लिए, दर्द ज़्यादा होता है तो वो कंट्रोल करने के लिए हम दवाइयाँ देंगे और आपको डॉक्टर के साथ फॉलोअप में रहना ज़रूरी रहेगा।
जी। जी।
तो ये बहुत कॉमन समस्या है और औरतों को मेरी एक ही सलाह है कि जब भी ऐसा प्रॉब्लम होवे तो खाली ये मासिक जाने वाला है ऐसा पकड़ के बैठे नहीं रहे, पर अपने gynecologist के पास जाके अवश्य उनके पास सलाह ले।
कॉमन समस्या बिल्कुल, बिल्कुल।
बराबर।
जी, बहुत ही अच्छी बात है। अ, आज हम अ, हमारे साथ जो जुड़ी है वो है DR ANITA SHAH, gynecologist भी है और काफ़ी सारे संस्थाओं में वो प्रेसिडेंट भी है और यही अ, डॉक्टर की जो प्रैक्टिस है वो काफ़ी सालों से कर रही है, काफ़ी सारा उनको नॉलेज भी है इसका। तो जो आज यहाँ से जानकारी आपको दी जाएगी वो उसी पे अगर आप फॉलो करेंगे तो काफ़ी सारी मुश्किलें आपकी हल हो सकती है। और अभी हम अ, बात करेंगे मेनोपॉज अगर आ जाता है उसके बाद क्या मतलब इम्पोर्टेंट जो चीज़ें होती है उनमें क्या ध्यान रखना चाहिए महिला को, वो हम बताएंगे।
उससे पहले मैं यामिनी बेन आपको थोड़ा सा एक दूसरी बहुत कॉमन चीज़ है उसके बारे में समझा दूं।
जी।
एक मेनोपॉज और पेरीमेनोपॉजल फेज, यानी मेनोपॉज आता है उसके आगे वाले थोड़े सालों में औरतों को हॉट फ्लशेस बहुत कॉमनली होते हैं।
जी। हाँ, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
एसी में बैठे हो, पंखा के नीचे बैठे हो, फिर भी एकदम पसीना आ जाता है।
फिर भी गर्मी लगती है। जी, जी, जी।
तो घर के अगर मान लो घर में बैठी है मम्मी या बहन और इस तरह एकदम करेगी कि अरे इतना कितना गर्मी लगता है, तो आजू बाजू में जो बैठे लोग होते हैं वो पहले चिढ़ा जाते हैं और मजाक करते हैं कि मम्मी क्या करती हो आप, जैसे एसी तो चालू है, फैन फुल है, फिर भी ऐसा क्यों करते हो।
चढ़ जाए। जी, जी, जी। फिर भी फिर भी आपको गर्मी लगती जी।
पर it is one of the very commonest symptom of menopo perimenopausal phase. तो उसमें क्या होता है कि यूजुअली मोमेंटरीली एकदम पसीना छूट जाता है। जैसे ऐसा लगता है कि पूरे शरीर का खून मुंह पे आ जाता है, एकदम रेडनेस आ जाती है और फिर थोड़ी देर के बाद में वो टेम्परेचर बढ़ जाता हो ऐसा लगेगा, फिर पसीना होके एकदम ठंडक लग जाती है। इसको हमारी भाषा में हम हॉट फ्लशेस बोलते हैं। और जब वो रात को आते हैं तो उसकी वजह से कभी-कभी क्या है कि नींद भी उड़ जाती है, उसको हम नाइट फ्लैशेस बोलते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि औरत की नींद भी डिस्टर्ब होती है पूरा। अगर नींद अच्छी तरह से नहीं मिलेगी तो वो दिन में भी अच्छी तरह से नहीं काम कर पाएगी। सो औरतों को जब इस प्रकार की तकलीफ़ें होती है तो यूजुअली उसको क्या करना चाहिए कि थोड़ा जब भी ऐसा परेशानी लगे तो पंखा के नीचे बैठ जाना या बेड पे लेट जाना चाहिए एसी चालू करके। कपड़े जो होते हैं थोड़े कपड़े लूज़ कर देने चाहिए, थोड़े टाइट कपड़े के बदले में थोड़े लूज़ कपड़े पहना करो, हो सके तो सूती कपड़े पहना करो, तो इसकी वजह से ये तकलीफ़ें कम आएगी। और सर्टन चीज़ें जो ऐसे उसको ट्रिगर करती है यानी बढ़ाती है, जैसे गरम-गरम चाय, गरम-गरम कॉफ़ी, गरम तीखी तेल मसाले वाली चीज़ें, वो थोड़ी उनको कम मात्रा में लेनी चाहिए, तो इससे वो लोग बच सकते हैं। अगर इतना लोकल करने के बाद में भी अगर मान को ऐसा लगे कि नहीं मुझे नहीं कुछ आराम मिलता है, तो थोड़ा इसमें स्ट्रेस रिलीव रिलीफ के लिए वो मेडिटेशन, योगा, वो भी बहुत अच्छी चीज़ें हैं। अगर ये सब करने के बाद भी उनकी परेशानी कम नहीं होती है तो उनको gynecologist को कंसल्ट करना चाहिए। उसके लिए सर्टन मेडिसिन्स भी होती है जो हम उनको दे सकते हैं। पर ये बहुत कॉमन चीज़ है और औरतों को जब होता है कभी-कभी तो बहुत परेशानी हो जाती है। जो वर्किंग वुमन होती है, मान लो कभी ऑफिस में बैठे बैठे काम करते करते ऐसा हो जाता है, तो ऐसे पेशेंट हमारे पास आते हैं कि हम क्या करें, हम अ, अपना काम ही नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए ये नॉलेज इतना ज़रूरी है और इनमें उनको इस तरह से थोड़ा खुराक और अपने कपड़े के बारे में अगर ध्यान रखते हैं तो उसमें से वो उनको थोड़ी राहत मिल सकती है।
ज़्यादातर मुझे क्वेश्चंस मैडम आए थे कि मेनोपॉज के दौरान ब्लीडिंग ज़्यादा होती है और अ, कई लोगों को ऐसा भी है कि ज़्यादा ब्लीडिंग होने की वजह से भी उन बॉडी में वीकनेस फील करते हैं, तो उसमें क्या करना चाहिए? शायद दवाई से भी दवाई लेते हैं फिर भी वो कंट्रोल नहीं होता है, तो उसमें क्या करना चाहिए?
जैसे मैंने बताया कि ब्लीडिंग ज़्यादा होता है, उसके कारण क्या है वो फर्स्ट तो अपने को ढूंढना पड़ेगा कि क्यों हो रहा है। अगर ऐसे मान लो कि ब्लीडिंग ज़्यादा होता रहेगा तो उसका औरत का खून कम हो जाएगा, एनीमिया डेवलप होगा, तो उसको वीकनेस नेचुरली लगने वाली है ही। इसलिए सबसे पहले तो हमको उसका कारण, रीज़न ढूंढना है कि क्यों ऐसा होता है। तो हम यूजुअली जब हमारा लोकल एग्जामिनेशन करते हैं, पर वजाइनल पर स्पेकुलम एग्जामिनेशन जो वो gynecologist करते हैं, उसके दौरान हमको उसकी सर्टन चीज़ आपको पता चलती है कि कभी-कभी मान लो कुछ गांठ होती है गर्भाशय के मुख पे, हमारी भाषा में हम उसको पॉलिप बोल सकते हैं, तो उसकी वजह से भी कभी-कभी ऐसा इन बिटवीन कंटिन्यूस ब्लीडिंग होता है। कभी-कभी ये उम्र में गर्भाशय की थैली पूरी बड़ी हो जाती है या गर्भाशय की दीवार जाड़ी हो जाती है, गर्भाशय में कोई गांठें होती है, कभी-कभी अंडाशय में भी गांठें होती है। तो ये सब चीज़ें जो होती है वो पैथोलॉजिकल जो थिंग्स है वो हमको पहले रूल आउट करना चाहिए और अकॉर्डिंगली उसका ट्रीटमेंट करना चाहिए। और मान लो जो खून कम हुआ है तो उसके लिए हम आयरन प्रिपरेशन देते हैं, जिससे खून की मात्रा बढ़ती है। ऐसे खून यानी कि haemoglobin it is made up of iron as well as haem यानी iron and globin means protein. तो यूजुअली हम लोग सलाह देते हैं कि आयरन रिच और प्रोटीन रिच फूड लेना चाहिए। बहुत सादी भाषा में हम सबको सलाह देते हैं कि सींग गुड़ खजूर की चीकी बना के खाने का।
जी।
सींग गुड़ और जो खजूर है, हाँ, वो very rich source of iron होता है उसमें।
घर का इलाज, घर का इलाज। राइट।
साथ में हरी सब्जियां ज़्यादा खाते हैं, भाजी वगैरह, तो उससे भी आयरन मिलता है।
जी।
और प्रोटीन अच्छी तरह से मिलने के लिए अपन दाल खानी चाहिए या मूंग चना जो स्प्राउटेड हम भिगो के बनाते हैं वो भी बहुत अच्छा सोर्स है।
जी।
अगर फिर भी उनको नहीं अगर पूरा मिलता है, अंडे खा सकते हैं, इससे भी थोड़ा अच्छा प्रोटीन मिलता है। तो फिर प्रोटीन पाउडर, प्रोटीन बिस्किट्स वो भी अवेलेबल होते हैं, वो भी हम प्रिस्क्राइब कर सकते हैं।
जी। मेनोपॉज से अ, शरीर के कोई अन्य जो अब हमारे जो शरीर के अन्य अंगों पे असर हो सकता है क्या?
जैसे मैंने बताया कि मेनोपॉज यानी खाली मासिक के साथ ही वो जुड़ा हुआ नहीं है, वो जो स्त्री का जो बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन्स जो होते हैं जैसे कि ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन एंड टेस्टोस्टेरोन, उसकी कमी की वजह से शरीर की दूसरी सब काफ़ी सिस्टम्स पे भी असर पड़ती है।
जी। जी।
औरतों का स्किन एकदम ड्राई होने लगती है।
जी।
कभी-कभी यूजुअली आप जानते होंगे कि थोड़ी उम्र बढ़ती है तो लोग कहते हैं कि देखो ना अभी मेरा चेहरा कैसा हो गया, कैसा सूखा पड़ गया, पहले मेरी स्किन कितनी ग्लो करती थी, कितनी शाइनिंग थी, कितनी टाइट थी, और अभी अभी एकदम ड्राई हो रही है।
जी। जी।
दूसरा वो मसल मास भी कम होता है, इसकी वजह से धीरे धीरे हमारी भाषा में हम उसको सार्कोपिनिया बोलते हैं।
जी।
तो मसल मास कम होता है, उसकी वजह से जो हड्डियाँ, मसल की जो आ, मसल थिकनेस जैसे आ, अपन देखते हैं ना कि ऐसे यूजुअली हाथ ढीले पड़ जाते हैं, हाथ पांव ढीले हो जाते हैं, तो मसल मास पूरा कम होने लगता है।
हाँ। जी।
साथ में हेयर भी कम हो जाते हैं, बालों की थिकनेस कम हो जाती है, बालों का लस्टर चला जाता है। दूसरा मेन जो ये हार्मोन की कमी की वजह से तकलीफ़ें जो आती है वो योनि मार्ग और पेशाब के रास्ते की तकलीफ़ें बहुत कॉमनली आती है।
हाँ जी, वो भी हमारे यहाँ प्रश्न है ही।
हाँ, यानी
जी, उसमें एक प्रश्न ऐसा है कि योनि मार्ग और मूत्र मार्ग में ज़्यादा तकलीफ़ें होती है, जैसे कि यूरिन में जलन, बार-बार पेशाब के लिए जाना पड़ता है और संभोग करने के बाद दर्द होता है, इसके लिए क्या करना चाहिए?
यूजुअली क्या होता है यामिनी जी की ये ईस्ट्रोजन हार्मोन्स की जो कमी होती है उसकी वजह से योनि मार्ग और पेशाब के रास्ते की जो लेयर होता है वो एकदम थीन हो जाता है, एकदम पतला पड़ जाता है। तो उसकी वजह से क्या है कि बार बार वजाइनल इन्फेक्शन और यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होने का चांस बहुत रहता है। और यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन बार बार होता है, उसमें यही तकलीफ़ें होती है कि बार बार पेशाब लगता है, यूरिन में जलन होती है। कभी कभी आपने सुना होगा कि कई पेशेंट ऐसे कंप्लेन करते हैं कि हम बाथरूम जाते हैं और जाते जाते यूरिन हो जाता है, बाथरूम हम रोक नहीं सकते हैं। कभी थोड़ी छींक आ गई, खांसी आ गई, ज़्यादा हंस लिया तो यूरिन निकल जाता है।
तो भी हो जाता है। जी।
ये ऑल यूरिन इनकॉन्टिनेंस के अलग अलग प्रकार है। स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस बोलते हैं, अर्ज इनकॉन्टिनेंस बोलते हैं और ये बहुत कॉमनली ये एज में होता है।
बिल्कुल।
साथ में क्या है कि वजाइनल इन्फेक्शन यानी योनि मार्ग की चमड़ी जो पतली हो जाती है तो उसकी वजह से योनि मार्ग ड्राई भी हो जाता है, ड्राइनेस की वजह से इचिंग होता है, उसकी वजह से रिपीटेडली योनि मार्ग का फंगल इन्फेक्शन या वजह बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है।
राइट।
ये क्या होता है कि योनि मार्ग की चमड़ी जो ड्राई हो जाती है उसकी वजह से संभोग करने के बाद भी उनको काफ़ी तकलीफ़ होती है।
जी।
यूजुअली क्या है कि कुदरत ने ऐसा बनाया है कि अपने योनि मार्ग में से अमुक प्रकार का स्राव होता रहता है, जो आदमी और औरत का संभोग जो होता है वो प्रक्रिया में वो हेल्प करता है।
जी।
तो ये मेनोपोजल एज में जो योनि मार्ग की चमड़ी सूखी पड़ जाती है, बहुत सारे लोगों में कंप्लेन ऐसी होती है कि हम संभोग करते हैं तो हमको काफ़ी दर्द होता है और उसकी वजह से उसकी वजह से वो लोग उसको अवॉइड करेंगे और जैसे जैसे अवॉइड करोगे तो उसकी वजह से वो और बढ़ती जाएगी ड्राइनेस और इसकी वजह से उनके प्रॉब्लम बढ़ते ही जाते हैं।
हाँ, वही वजह है।
कई बार इसमें फिर सेक्सुअल रिलेशनशिप ये हस्बैंड वाइफ की थोड़ी बिगड़ जाती है और उसकी वजह से भी दूसरे दूसरे प्रॉब्लम्स होते हैं।
बिगड़ जाती होते हैं।
पर अपने देश में क्या है कि अपनी संस्कृति में ऐसे कंप्लेन लोगों डॉक्टर के पास जाते नहीं है,
नहीं बोलते, जाते भी नहीं है और कंप्लेन करते भी नहीं है।
करते नहीं है। अपने आप अगर कभी-कभी हम डायरेक्ट पेशेंट को क्वेश्चन पूछते हैं ना तो हमको बताते हैं कि हाँ हमको ये तो होता ही है, पर वो लोग ऐसा मानते कि भाई चालीस पिस्तालीस साल हो गए, अभी तो हमको भगवान का नाम ही लेना है और कुछ करना नहीं है।
हाँ। जी, जी।
पर एक चीज़ मैं बता दूं यामिनी कि just like hunger and thirst, sex is also very natural instinct.
जी। ji. जी।
और ऐसा कहा जाता है कि those who are sexually active they have least chance of heart attack. One more thing, sexual relationship between uh, husband and wife, it is a very very good stress buster.
Ji.
Stress relief करने के लिए it should be a must. तो जिस तरह अपन पूरी ज़िंदगी खाना पीना खाने वाले हैं, हवा लेने वाले हैं, उसी तरह sexually also you should be active.
लेना है। जी।
उसमें कोई ऐसा नहीं कि चलो अभी बच्चे बड़े हो गए, बच्चों की शादी हो गई, उनके बच्चे आ गए, हम ग्रैंड पेरेंट्स बन गए, तो अभी we are retired from sexual life.
जी।
It is not like that.
Right, right, right.
Sexually you should be active and it also,
पर ज़्यादातर लोगों की ये मेनोपॉज़ आने के बाद ये समस्याएँ रह है ही कि ये इच्छा नहीं होती है ज़्यादा, मतलब बहुत कुछ इसकी ये
हाँ, क्योंकि हाँ इस या डेफिनेटली I know कि वो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो लेडीज़ में होता है, इट इज़ मेनली मेल में ज़्यादा होता है, पर फीमेल में भी it has the role of, and that is one of the very common role of that sexual instinct.
Ji.
So testosterone की कमी की वजह से उनको लॉस ऑफ लिबिडो, यानी कि वो इच्छा नहीं होती है, ऐसा होता है।
जी, जी।
पर उसके लिए यूजुअली हस्बैंड वाइफ दोनों को डॉक्टर के पास जाना चाहिए।
जी।
डॉक्टर उनका अच्छा काउंसलिंग करते हैं, उनको सलाह देते हैं, and that will cure their this problem.
Ji. Thank you so much. और नेचर की हम बात करें कि मेनोपॉज आने के बाद में अ, हर मतलब वुमन का पूरा नेचर भी चेंज हो जाता है। कई कई बार आपने जैसे हमने कहा कि गुस्सा ज़्यादा आ जाता है, कभी कभी रोना आ जाता है, कभी कभी अकेले ज़्यादा ऐसे आपने जैसे बोला सुसाइड करने के भी वो विचार आ जाते हैं मन में, रात में नींद में सोते सोते कुछ भी हो जाता है। तो ये नेचर भी चेंज हो जाता है, तो उसके लिए उनको अ, क्या करना चाहिए फिर?
ये जो उनके नेचर में जो चेंजेस आते हैं उसके लिए क्या है कि
और कभी ऐसा भी होता है सामने वाले को पता भी नहीं चलता है इतना, तो उससे भी बहुत ज़्यादा तकलीफें बढ़ती है।
राइट, बराबर है, राइट। और वन मोर नेचर बदलने का थोड़ा एक बहुत वो भी है कि एम्प्टी नेस्ट सिंड्रोम आ जाता है औरत में।
जी।
जैसे बच्चे बड़े हो जाते हैं, अभी आजकल तो देखते हो कि सब बच्चे बड़े हो के कहीं ना कहीं जॉब करते हैं, कहीं कहीं पढ़ने को जाते हैं, तो उसकी वजह से भी क्या होता है कि उनको ऐसे एम्प्टीनेस, घर पूरा खाली खाली लगता है। और ये छोटी छोटी बातों में बुरा लगना, डिप्रेशन, नर्वसनेस, सुसाइडल टेंडेंसी, वो तो सब आती ही रहती है।
जी। जी।
तो उसमें उनको क्या करना चाहिए, उनकी हॉबी डेवलप करनी चाहिए।
जी।
ऐसा लगे कि जो यंग एज में यूजुअली क्या होता है कि हमें औरत फैमिली बच्चों के पीछे पूरी ज़िंदगी बिताती है, तो अपने लिए वो ध्यान नहीं देती है।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
सो यूजुअली हम कहते हैं कि लाइफ बिगिंस आफ्टर फोर्टी, चालीस के बाद ये औरत की नई ज़िंदगी शुरू होती है, जबकि उसके बच्चे बड़े हो जाते हैं।
बिल्कुल सही बात है।
नहीं तो तो शुरुआत में बच्चों का चलो टिफ़िन भरो, उसको यूनिफॉर्म पहनाओ, ये करो वो करो, सब में टाइम जाता है।
ये करो, जी, जी। जी, जाता है, बिल्कुल।
पर ये फोर्टी के बाद में जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो अपना काम खुद कर लेते हैं, तो औरत को थोड़ा अपने के लिए देखने का समय मिलता है।
जी। जी।
तो जब ऐसे, जब साइकोलॉजिकल ऐसे चेंजेस आते हैं और डिप्रेशन, नर्वसनेस ऐसा लगता है, तो उसमें उनको क्या करना चाहिए, अपनी जो खोई हुई या तो रह गई हुई जो हॉबीज़ होती है उसमें उनको इन्वॉल्वमेंट करना चाहिए।
जी।
They should be socially active.
Active, ji.
Socialisation करने से क्या होता है कि उनका माइंड थोड़ा डाइवर्ट होता है, तो उनको उनकी तकलीफें भी
डाइवर्ट हो जाता है, जी। मतलब एक्टिविटीज़ कुछ ना कुछ ऐसे एक्टिविटीज़ में बिज़ी रहना चाहिए जिस तरह की कि हम हमारी कोई भी तकलीफ हमें फील ना हो।
या करनी ही, राइट राइट, एग्जैक्टली। तो हम ऐसा चाहते हैं कि either gardening is a very good hobby, music is also, dancing is, ऐसा नहीं कि चलो अभी हम बड़े हो गए तो डांस नहीं कर सकते।
जी। <laughs> बिल्कुल।
अभी तो हम सब देखते हैं, और अभी ये लॉकडाउन पीरियड में तो बहुत सारे वीडियोस अपलोड होते रहते थे, Right
अ, जी, जी। काफ़ी सारा मतलब लोगों लॉकडाउन के पीरियड में काफ़ी सारे लोगों में इतना चेंज आ गया है कि बता नहीं सकते।
right exactly
और अभी सोशल मीडिया पे भी लोग अपने वीडियो बना के रखते हैं, इतना चेंज आ गया है।
right राइट एग्जैक्टली क्रिएटिव बन गए हैं सब।
चाहे उसमें कोई क्रिएटिव बन गए और एज कोई इसमें मायने नहीं रखती है।
No age bar yes exactly
मतलब बहुत कुछ अच्छा हो रहा है ऐसा क्या बोल सकते हैं।
right या बोल सकते हैं।
entertain भी लोगों को करवा रहे हैं लोग।
राइट एग्जैक्टली एग्जैक्टली
जी जी। हाँ जी। दर्शक मित्र, हम बात कर रहे हैं मेनोपॉज के बारे में। महिलाओं को जो सबसे ज़्यादा समस्याएँ होती है मासिक धर्म की, अ, मासिक आने के बाद भी तकलीफ़ें होती है और मेनोपॉज आने के बाद भी तकलीफ़ें होती है। तो ANITA SHAH जी जो डॉक्टर, gynecologist डॉक्टर हैं, उनसे हम बात कर रहे हैं। काफ़ी सारे प्रश्न के जवाब उन्होंने दे ही दिए हैं, लेकिन और भी बहुत सारे प्रश्न आए हुए हैं, तो हम उनसे आगे कंटिन्यू करते हैं। और अभी जो क्वेश्चन है वो है, मेनोपॉज आने के बाद स्तन कैंसर के चांसेस ज़्यादा होते हैं ऐसा माना जाता है। लोगों को ऐसा डर रहता है कि मेनोपॉज आ जाए तो स्तन कैंसर, और आजकल हम देखने जाए तो महिलाओं में ज़्यादातर स्तन कैंसर होने की खबर ज़्यादा मिलती है। मतलब पता चलता है किसी को भी देखो तो स्तन कैंसर हुआ है, ब्रेस्ट कैंसर हुआ है, ऐसे बोलते हैं। तो इस इसके मेनोपॉज से और इसे क्या कुछ कनेक्शन है?
actually Yamini not only मैं ब्रेस्ट कैंसर बट औरतों में लगभग चार कैंसर कॉमनली होते हैं।
जी जी
एक ब्रेस्ट कैंसर, एक सर्वाइकल कैंसर यानी गर्भाशय के मुख का कैंसर, गर्भाशय की दीवार का कैंसर और अंडाशय का कैंसर।
जी
और ये all four cancers usually occurs after the age of forty forty five. So क्या है कि मेनोपोजल एज में ऐसा लगता है कि ये कैंसर बढ़ गए हैं, पर ये खाली ब्रेस्ट कैंसर की बात नहीं है, ये सब कैंसर के चांसेस बढ़ते हैं।
जी के चांसेस बढ़ते हैं।
और इसके लिए ही मोस्ट ऑफ द लोग ऐसा मानते हैं कि कैंसर मिस कैंसल, ऐसे समझते हैं कि कैंसर हो गया तो अभी क्या किया जाए।
जी जी क्या किया जाए।
पर जैसे अभी आपको पता है कि अभी ये हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जी रहे हैं, जब साइंस एंड टेक्नोलॉजी बहुत आगे बढ़ चुका है, तो बहुत सारी चीज़ें हम वेल एडवांस में जान सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल जान सकते हैं, बिल्कुल।
और इसीलिए ही हम हमारे पेशेंट को हमेशा सलाह देते हैं, नॉट ओनली पेशेंट, हर थर्टी फाइव प्लस औरत जो होती है, पैंतीस साल के बाद में औरत को हम हमेशा इसके लिए सलाह देते हैं कि साल में एक बार gynecologist के पास चेकअप कराने का।
जी जी
gynecologist के पास चेकअप कराने से क्या है कि उनको वजाइना यानी कि योनि मार्ग का, गर्भाशय के मुख का कुछ कैंसर वगैरह है कि नहीं, उसके चांसेस पता चलते हैं।
गर्भाशय के मुख पर से हम प्रवाही लेके उसका एक टेस्ट करते हैं, साइटोलॉजिकल एग्जामिनेशन, उसको हम पेप टेस्ट बोलते हैं।
टेस्ट करते ओके।
और ये साल में एक बार कराना चाहिए if it is conventional Pap test. अभी इसके बाद में उससे थोड़ा लेटर टेक्नोलॉजी आई है जिसको हम लिक्विड बेस्ड साइटोलॉजी बोलते हैं, एलबीसी पेप टेस्ट। तो ये हर तीन साल पे उनको कराना चाहिए।
जी जी।
इससे क्या होता है कि वेल एडवांस में हमको कैंसर भविष्य में होने का चांस है कि नहीं वो पता चलता है।
पता चलता है।
ये कैसे पता चलता है कि गर्भाशय के मुख का जो सेल्स होते हैं वो टाइम टू टाइम बदलते जाते हैं।
जी।
अगर उसमें कभी किसी में कैंसरस चेंजेस होने का चांस है तो ये पेप टेस्ट के द्वारा हमको पता चल जाता है।
पता चलता है। जी।
और शायद आपने सुना भी होगा कि गर्भाशय के मुख के कैंसर के अगेंस्ट में अभी वैक्सीन भी निकली है।
जी, जी, जी।
यूजुअली क्या है कि ऐसा रिसर्च के दौरान पता चला है कि गर्भाशय के मुख के जितने भी कैंसर के केसेस है उसमें मोर देन 95 परसेंट में एचपीवी वायरस का इन्फेक्शन पॉजिटिव आता है।
जी।
और ये क्या है कि एचपीवी वायरस का इन्फेक्शन, जैसे अपने को सर्दी खांसी होता है, it is also one type of viral infection.
हाँ, viral Infection या
तो ये एचपीवी वायरस का इन्फेक्शन हर औरत को अपनी लाइफ स्पैन में कभी ना कभी होता ही है और मोस्ट ऑफ द टाइम अपने आप अच्छा भी हो जाता है।
हाँ। अच्छा भी हो जाता है। जी।
उसमें से यानी लगभग फाइव परसेंट में, टू टू फाइव परसेंट में वो कार्सिनोमा इन सी टू यानी प्री कैंसरस कंडीशन में चेंज होता है और उसमें से भी वन टू टू परसेंट में वो कैंसरस चेंजेस उसमें होते हैं।
जी। जी।
तो आजकल तो जो उसकी वैक्सीन निकली है वो एचपीवी वायरस के अगेंस्ट में जो रसी निकली है, हम यूजुअली सलाह देते हैं कि लड़की दस साल की होए तब से औरत फोर्टी फाइव ईयर्स की होए तब तक उसको लगा सकते हैं।
जी। जी। मतलब हर साल लगानी पड़ती है क्या?
नहीं, हर साल नहीं, उसके तीन डोज होते हैं।
जी।
यूजुअली ऐसा मानते हैं हम कि फर्स्ट इंटरकोर्स के पहले लगाई जाए तो सबसे बढ़िया होती है और इसलिए हम लड़की को दस बारह साल की होए तब से ही वो देना उचित समझते हैं।
जी। जी।
एक डोज आज दिया तो दो महीने के बाद उसका दूसरा डोज और चार महीने के बाद तीसरा डोज।
और जी। जी।
यूजुअली ऐसा माना जाता है कि दस से पंद्रह साल की लड़की को जो देते हैं उसको दो दो मीन्स टू डोजेस दिया जाए तो भी चलता है और उससे बड़े लोगों को थ्री डोजेस दिया जाता है और वो it is very helpful for prevention of this cervical cancer.
जी। जी, जी। Cervical जी।
अभी दूसरी बात आएगी यूट्राइन यानी कि गर्भाशय का कैंसर की। अभी गर्भाशय की दीवार का जो कैंसर होता है उसकी जानकारी हमको पता कैसे चलती है कि हम जब सोनोग्राफी करते हैं तो सोनोग्राफी हम हम की गर्भाशय का जो एंडोमेट्रियल लाइनिंग होती है, सबसे अंदर का लेयर पड़ की लाइनिंग, उसकी थिकनेस देखते हैं।
जी। जी। जी।
यूजुअली मेनोपोजल एज में वो गर्भाशय की दीवार की thickness five millimetre, four to five millimetre होनी चाहिए। अगर वो इससे ज़्यादा है और पेशेंट को कोई कंप्लेन है, तकलीफ़ है, तो वो हिसाब से हम उसका हिस्टेरोस्कोपी गाइडेड बायोप्सी लेते हैं, तो उसे भविष्य में उसको गर्भाशय के मुख का कैंसर होने का डर है कि नहीं वो पता चलता है।
जी। जी। डर पता चलता है। जी।
सिमिलरली सोनोग्राफी करने से अंडाशय के बारे में भी जानकारी मिलती है। अंडाशय का कैंसर बहुत साइलेंट कैंसर होता है, ऐसे पता नहीं चलता है, उसके ज़्यादातर सिम्टम्स नहीं होते हैं।
जी।
उसमें क्या होता है कि वो पेट में कभी-कभी यूजुअली कंप्लेन ऐसी करते हैं औरतों की, हमारा पेट में भारीपना लगता है और इनडाइजेशन लगता है, हमारा वजन बढ़ गया ऐसा लगता है, पेट फूल गया ऐसा लगता है।
जी।
पर यूजुअली क्या होता है कि उसका दूसरे कोई प्रॉपर सिम्टम्स नहीं होते हैं, तो ये वेग सिम्टम्स में लोग पता नहीं चलते हैं और डॉक्टर को बताते नहीं तो उनको पता नहीं चलता है।
सिम्टम्स नहीं है। पता नहीं चलता। जी।
और इसीलिए सोनोग्राफी हम हर साल एक बार एडवाइस करते हैं कि जिससे अपने को गर्भाशय और अंडाशय का स्टेटस पता चलता है।
एडवाइस करते हैं। पता चलता है।
और ब्रेस्ट के लिए mammography is a very good technique.
Ji.
Mammography it is a, जैसे एक्सरे लिया जाता है उसी तरह का वो एक मशीन के सामने खड़ा रख के उसका ब्रेस्ट का एग्जामिनेशन किया जाता है। पर उसके पहले हम औरत को ऐसी सलाह देते हैं कि जिसको मासिक आता हो वो जैसे मासिक ख़त्म होता है उसके बाद में एक पाँचवें छठे दिन पे हमेशा ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करो। पैंतीस साल की उम्र के बाद ही ये शुरू कर देना चाहिए।
जी।
मिरर के सामने खड़े रख के दोनों ब्रेस्ट का एग्जामिनेशन दोनों हाथों से करो, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमा के ब्रेस्ट को एग्जामिन करो कि कहीं उसमें कुछ नोड्यूल्स दिखते हैं, कुछ गांठ लगती है, निपल का लेवल सेम है, निपल में से कोई सिक्रीशन या कोई डिस्चार्ज नहीं निकल रहा है, या एक ब्रेस्ट बड़ा हो गया एक छोटा हो गया, या उसमें कभी संतरा के छिलके जैसा पूरे चमड़ी उस प्रकार की नहीं बन गई है, वो सब देखना उनको हम सलाह देते हैं।
जी। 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 ज़रूरी है। जी, जी।
तो अपने आप एग्जामिन करो, साल में एक बार gynecologist के पास एग्जामिन करवाओ और उसके बाद में यूजुअली चालीस साल के बाद में हम ब्रेस्ट के लिए मैमोग्राफी की सलाह देते हैं, जिसमें हमको ब्रेस्ट कैंसर अगर हो या उसके चांसेस हो तो एडवांस में पता चल जाता है।
जी। जी। देते हैं। पता चलता है। जी। जी। अभी मेनोपॉज़ के दौरान अ, हड्डियों में तकलीफ़ होती है, ऐसी भी अ, ऐसे भी हाँ क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो अ, उसके लिए क्या करना चाहिए?
यूजुअली क्या होता है कि मेनोपॉज में एस्ट्रोजन की कमी की वजह से हड्डियों में हड्डियाँ पोची पड़ जाती है, नरम हो जाती है। जैसे हड्डियाँ का जो हड्डियाँ बनने की जो प्रोसेस होती है उसमें दो प्रकार की चीज़ें होती है, bone formation and bone resorption. अभी मेनोपॉजल एज में एस्ट्रोजन की कमी की वजह से जो बोन फॉर्मेशन होता है वो धीरे धीरे कम होने लगता है और बोन रिसॉर्प्शन ज़्यादा होता है, तो उसकी वजह से हड्डियाँ बहुत नाजुक बन जाती है। और अगर उसके लिए पूरा ध्यान नहीं दिया जाए तो आपने सुना होगा ऑस्टियोपोरोसिस का नाम। Osteoporosis is very common in female, of course it is similarly common in male also, ageing male में।
ji. जी।
पर हड्डियों उसमें क्या होता है कि आपने सुना होगा कि कहीं मेरी मम्मी या मेरी सास चलते चलते गिर गई और उसको फ्रैक्चर हो गया, या कभी कभी बैठे बैठे भी कॉम्प्रेशन फ्रैक्चर हो जाता है, या कभी-कभी ऐसा होता है कि थोड़ा सा वजन उठा लिया और फ्रैक्चर हो गया। यूजुअली ये मेनोपॉजल एज में जो फ्रैक्चर्स होते हैं हड्डियाँ कमज़ोर होने के लिए, तो वो कॉमनली जो होते हैं उसमें वर्टिब्रल फ्रैक्चर्स होता है, फिर ये कांडा का फ्रैक्चर होता है, और दूसरा उनका बहुत हड्डियाँ की कमजोरी की वजह से छोटी सी बात में थोड़ा बहुत में फ्रैक्चर हो जाता है। तो उसके लिए हमको क्या है कि ये एज में कैल्शियम रिच फूड लेना चाहिए।
जी।
एक्चुअली तो ऐसा कहा जाता है कि मेनोपॉजल एज में हड्डियाँ का ऑस्टियोपोरोसिस नहीं होवे, उसकी शुरुआत एडोलेसेंट पीरियड से करनी चाहिए।
करनी चाहिए।
यानी बच्चे जब छोटे होते हैं, लड़की जब एडोलेसेंट पीरियड में होती है, तब से उसको अपनी शारीरिक बोन हेल्थ के लिए ध्यान देना चाहिए।
जी। जी।
आ, पहले के ज़माने में तो अच्छा था कि स्कूलों में भी एक्सरसाइज, पीटी का पीरियड होता था, एक्सरसाइज होती थी, बच्चे भी पूरी आ, सेरी मोहल्ले में।
हो जी होता था। नहीं, अभी एक्सरसाइज तो करते हैं, लेकिन जंक फूड का जो जंक फूड जो ज़्यादा ले रहे हैं उसी की वजह से मेरे ख्याल से ज़्यादा हो रहा है।
राइट, एग्जैक्टली, मैं वही कहने, हाँ राइट, मैं वही कहने जा रही हूँ कि अभी आजकल वो मोबाइल और लैपटॉप और कंप्यूटर की वजह से बच्चे जो फिज़िकल एक्सरसाइज करनी चाहिए उतनी नहीं करते हैं, साथ साथ में जंक फूड लेते हैं।
वो जी।
और अभी शायद उनका स्टडीज़ का शेड्यूल भी ऐसा हो गया है कि बहुत सारी बार ट्यूशन क्लास में जाओ, फिर स्कूल में जाओ, फिर ये एग्ज़ाम दो, वो एग्ज़ाम दो, तो उनके पास थोड़ा फिज़िकल एक्टिविटी के टाइम भी कम मिलता है।
जी। टाइम नहीं होता है। जी।
और साथ में वो जो जंक फूड ज़्यादा लेते हैं उसके लिए उनको प्रॉपर न्यूट्रिशियस फूड नहीं मिलता है।
नहीं मिलता है।
तो इसके लिए हमको जब बच्चे लड़कियाँ छोटी होती है तब से ही उनको अच्छा कैल्शियम रिच दूध देना चाहिए, प्रोटीन रिच आहार देना चाहिए, गुड सोर्स ऑफ जो कैल्शियम है जैसे कि पनीर है, आ, आ, हरी सब्जियां हैं, वो सब में अच्छा कैल्शियम मिलता है।
कैल्शियम जी। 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 वो सब लेना चाहिए। जी।
तो कैल्शियम रिच फूड उनको शुरुआत से ही लेनी चाहिए। और मेनोपॉजल एज में तो ऑफ कोर्स उनको लेना ही चाहिए, अच्छा दूध वगैरह लेना चाहिए, एग्स लेने चाहिए, कैल्शियम रिच पनीर है, वो सब आइटम्स उसकी लेनी चाहिए।
लेना ही पड़ेगा। जी।
Tofu is also very good source of calcium, वो सब लेना चाहिए।
जी। जी।
और अगर उससे प्रॉपरली वो नहीं ले पाते हैं तो उनको कैल्शियम का प्रिपरेशन यानी कैल्शियम की मेडिसिन भी लेनी चाहिए। So usually we advise patients of
लेनी चाहिए। जी। फिर मतलब कि पहले जब भी पीरियड आने से पहले लड़की दस साल की, हम ऐसा बोलते हैं कि दस साल की लड़की आजकल तो ये पीरियड भी बहुत जल्दी लड़कियों को पहले का पहले के ज़माने में पंद्रह सोलह साल के बाद लड़की जब टेंथ में होती आती थी उसके बाद वो पीरियड की शुरुआत होती थी।
जल्दी आने लगता है, yes, right,
लेकिन आजकल अभी अभी का जो जनरेशन है, अब जैसे कि हम फूड कहे कि या जो कुछ भी कहे, एनवायरमेंटल चेंजेस जो है उसी में पाँच या छठे स्टैंडर्ड में, सिक्स स्टैंडर्ड से ही लड़की पीरियड में आना शुरू हो जाती है।
या एनवायरमेंटल चेंजेस
तो उसी के लिए पहले से ही हम उसे ये सब कैल्शियम वगैरह लेने के लिए ज़्यादा प्रोटीन वाली चीज़ें खाए या पौष्टिक आहार ले तो इसे पीछे की जो समस्या है हम लोग जो हम लोगों को फेस करनी पड़ रही है वो उन लोगों को फेस नहीं करनी पड़े। तो ये ज़रूरी है। पुराने ज़माने में हम बात करें तो पुराने ज़माने में मेनोपॉज़ होता था क्या कि ऐसे अभी ये सब ज़्यादा हो रहा है? तो पुराने ज़माने में तो पता ही नहीं चलता था मेरे ख्याल से कि मेनोपॉज़ है या नहीं है या डॉक्टर पे के पास जाए या कुछ ट्रीटमेंट करवाए तो तब वो लोग क्या करते थे?
एक्चुअली यामिनी मेनोपॉज तो पुराने ज़माने में भी था ही, क्योंकि पुराने ज़माने में भी औरत में वही ऑर्गन जो थे, यूट्रस, ओवरीज, ट्यूब्स वगैरह, वो अभी भी है।
हाँ वही वही है। सिर्फ लाइफस्टाइल चेंज हो गई।
यस एग्जैक्टली पर पहले के ज़माने में यूजुअली जॉइंट फैमिली होता रहता था, पूरे दिन खाना पकाओ, दूसरा ये काम करो, वो काम करो।
जी।
उस ज़माने में वॉशिंग मशीन नहीं था या डिश वॉशर नहीं था, तो उनको पूरा उनका फिज़िकल एक्टिविटी उनकी इतनी बिज़ी रहती थी, साथ में स्पिरिचुअली भी वो लोग उतने ही भगवान के करीब, भगवान की प्रार्थना, भजन वगैरह करते रहते थे और उनके पास ऐसा सोचने का इतना टाइम ही नहीं रहता था।
एक्टिविटी ज़्यादा थी। जी। बिल्कुल।
और अभी क्या है कि लोगों में उस टाइम अवेयरनेस भी उतनी नहीं थी।
उतनी नहीं थी।
और दूसरी एक बात बताऊँ कि पहले के ज़माने में यूजुअली हम देखते थे कि औरत 40-50 साल की हो तो ऊपर पहुँच जाती थी। अभी जैसे साइंस और टेक्नोलॉजी की वजह से लाइफस्टाइल बढ़ा है, लाइफ स्पान बढ़ा है, तो हर औरत अपनी ज़िंदगी का एक तृतीयांश हिस्सा मेनोपोजल एज में पसार करती है।
जी।
और उसके लिए और अवेयरनेस भी धीरे धीरे बढ़ने लगी है। जैसे आपकी चैनल इस तरह से लोगों को नॉलेज देती है, उसी तरह बहुत सारे मीडिया द्वारा, मैगजीन्स द्वारा अभी औरतों में भी अवेयरनेस आने लगी है।
जी। आने लगी है।
हमारे पास अभी तकलीफ़ें लेके थोड़े लोग आने तो लगे ही है। पहले ऐसा था, मैं 20 साल पहले की बात करूँ तो इतने लोगों की कंप्लेन नहीं आती थी, but now people are knowing, people are aware about that and they are coming with the different complaints.
जी जी।
तो पहले भी मेनोपॉज तो था ही और अभी भी है, लेकिन अभी जो अवेयरनेस बढ़ी है,
मतलब अ, जी जी। मतलब पहले के ज़माने में अ, जो भी हम खाना खाते थे वो भी शुद्ध था। जो भी मतलब हम हाँ जैसे जो
या वो भी है, न्यूट्रिशियस खाते थे उस टाइम ज़ीरो फिगर वाला अ, वो नहीं था <laughs> तो अच्छा सब कुछ हेल्दी फूड खाते थे।
हाँ वो नहीं था। जी। अभी जो भी हम कुछ जो भी खाते हैं उसमें ऐसा लगता है कि ये सही नहीं हम खा रहे हैं, ये सही हम नहीं हो रहा है।
राइट, वो तो है ही। जंक फूड ज़्यादा खाते हैं, जो मिला वो खा लिया, टाइम से अपना खाना पीना होता नहीं है।
जंक फूड ज़्यादा हो रहा है। मतलब पूरी लाइफस्टाइल चेंज होने की वजह से जितनी मतलब हम लाइफस्टाइल चेंज होती है उसी हिसाब से हमारे बॉडी में ही सब कुछ आने लगता है।
राइट। राइट,
आजकल लोगों को देखा जाए तो शुगर प्रेशर भी कितना जल्दी आ जाता है, लोगों को कितना जल्दी अटैक आ जाता है और news मिलती है कि इनकी डेथ हो गई, तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा होने लगी है।
बहुत सारे। राइट। राइट, एग्जैक्टली।
जी जी। अभी मेरा एक लास्ट क्वेश्चन है कि हम मेनोपॉज़ के बारे में अभी बात कर रहे हैं, लेकिन महिलाओं की मेनोपॉज़ तो पता है कि चलो महिलाओं में मेनोपॉज़ आता है, लेकिन पुरुषों में भी होता है क्या मेनोपॉज़?
जिस तरह महिलाओं में हॉर्मोन्स के लेवल कम होते हैं, उसी तरह पुरुषों में भी हार्मोन का लेवल कम होता है और उनको हम एंड्रोपोज बोलते हैं।
जी।
और पुरुषों को भी तकलीफ़ें होती है, पर यूजुअली अपना समाज पुरुष प्रधान है, यूजुअली पुरुष इतना कंप्लेन नहीं करेगा, but they are also having, उनको भी ऐसी थोड़ा सा लेट आता है, पर उनको भी ये समस्या होती है कि थोड़ी थकावट लगने लगती है, थोड़ा सेक्सुअल इंटरेस्ट थोड़ा कम होने लगता है और इस तरह से तकलीफ़ें उनमें भी आती है।
जी। जी।
तो उनको भी ऑल जो कुछ मेनोपोजल प्रॉब्लम्स होते हैं, इसके लिए ऐसा नहीं कि सीधे पहले जाके डॉक्टर के पास दवा ले लो या हार्मोन ट्रीटमेंट ले लो।
करेक्ट।
पहले के ज़माने में बीच में थोड़ा ऐसा माहौल आया था कि मेनोपोजल के जो भी सिम्टम्स है, जो भी कोई तकलीफ़ है, उसकी एक ही रामबाण दवा है, वो हार्मोन थेरापी।
जी।
पर उसके बाद में काफ़ी स्टडीज़ वगैरह के बाद में ऐसा सब तय हुआ है कि सीधे हार्मोन ट्रीटमेंट सबको ले लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी लाइफस्टाइल इम्प्रूव करो।
इम्प्रूव कर।
Lifestyle modification is the first and foremost thing for this.
ji.
और उसके लिए लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में सबसे पहले देखेंगे तो हमारा डाइट, डाइट हमको काफ़ी ज़्यादा पानी पीना चाहिए, एटलीस्ट हमको 10 से 15 गिलास पानी पीना चाहिए।
जी। जी।
अपने फूड हैबिट हमको अपनी सुधारनी चाहिए, ज़्यादा ऑयली स्पाइसी फूड नहीं लेने का, उसके बदले में ज़्यादा कैल्शियम रिच, प्रोटीन रिच आहार लेना चाहिए, हरी सब्जियां ज़्यादा लेनी चाहिए, कठोल ज़्यादा लेना चाहिए, ड्राई फ्रूट्स लेना चाहिए। और यूजुअली हम ऐसा कहते हैं कि हम जो खाना खाते हैं, सुबह में राजा की तरह खाना हो, दोपहर को रानी की तरह खाओ, रात को भिखारी की तरह खाओ।
जी।
तो उसकी वजह से क्या होता है कि जो कुछ हम सुबह में खाते हैं तो हमारा पूरा दिन की एक्टिविटी में वो यूज़ हो जाता है।
जी। जी।
रात को लेट हम खाते हैं तो उसकी वजह से क्या है कि जो भी कुछ खाते हैं वो पूरा हमारे बॉडी में डिपॉजिट होता है।
जी।
ऑफ कोर्स अभी थोड़ा-थोड़ा डाइट के बारे में थिंकिंग चेंज हो रहा है। कई लोग ऐसा भी सलाह देते हैं डाइटिशियन के तुम्हारा जो फास्टिंग आवर्स तुम्हारा बढ़ जाता है तो तुम्हारा आपका मेटाबॉलिक रेट बढ़ता है और बेजल मेटाबॉलिक रेट बढ़ता है तो बॉडी की जो चयापचय की क्रिया होती है वो इम्प्रूव होती है, तो वेट तुम्हारा आपका कंट्रोल में रहता है।
जी। जी।
सो, उसके साथ साथ exercise is also very very important.
हाँ, एक्स वही मैं अभी वही बोल रही थी कि एक्सरसाइज भी इम्पोर्टेंट है इसमें।
Right, हाँ, एक्सरसाइज भी अभी मेनोपॉजल एज में यूजुअली कौन सी करनी चाहिए, उसमें weight bearing exercise is very very important.
जी। जी।
इसमें simple walking is also one of the best weight bearing exercise. Walking अगर कुछ नहीं तो आप minimum 40 to 45 minutes per day करो और at least 5 days a week करो, that is enough.
जी।
अगर मान लो आपको वॉकिंग अच्छा नहीं लगता है तो आप साइकिलिंग कर सकते हो, स्विमिंग कर सकते हो, जॉगिंग कर सकते हो।
जी।
All these are very good exercise.
Ji.
Dancing is also one of the very good exercise.
Ji.
Dancing से आपको एक तो एक्सरसाइज भी मिलती है और साथ में आपका माइंड भी थोड़ा रिक्रिएशन आपको मिलता है।
चेंज होता है। जी।
और यामिनी, मुझे कहते बहुत खुशी होती है कि हमारा जो इंडियन मेनोपॉज सोसाइटी का क्लब थर्टी फाइव प्लस है, उसमें हम surat में जो क्लब थर्टी फाइव प्लस चलाते हैं उसमें हर साल हम एक डांस प्रोग्राम करते हैं और we are giving platform to all the forty plus women.
जी। बहुत बढ़िया। ji.
हमारे यहाँ फोर्टी से सेवेंटी इयर्स तक की सब महिलाएं इतने एंथुजियास्टिकली वो पार्ट लेती है कि कभी हमने मान लो एक साल हमने ये प्रोग्राम कैंसिल किया तो अगले साल उनकी तुरंत ही डिमांड आ जाती है कि ये साल क्यों नहीं किया।
बहुत बढ़िया। महिलाएं आती है। जी जी। डिमांड आ जाती है। <laughs> जी, क्यों नहीं किया।
So dancing is also very good exercise.
Ji.
Dancing आप अपने फ्रेंड्स के साथ कर सकते हो, अपने पार्टनर के साथ कर सकते हो, तो अपने पार्टनर के साथ आपको इतना टाइम ज़्यादा रहने का मौका भी मिल जाएगा और you will come really close to each other, so that will also improve your sexuality, improve your sexual life, and that will be also very helpful to you.
जी। जी। Ji.
Uh, diet, exercise, उसके साथ में प्राणायाम, yoga, all these are also very important, क्योंकि ये मेनोपॉजल एज में औरत की शारीरिक, मानसिक तंदुरुस्ती बहुत इम्पॉर्टेंट है।
इम्पोर्टेंट है।
औरत को फिट भी रहना है और सौंदर्य भी अपना उतना ही रखना है।
नहीं अच्छा है, बिल्कुल।
तो उसके लिए क्या है कि वो योगा जो करते हैं, योगा से अपने बॉडी को काफ़ी स्ट्रेचिंग मिल जाता है।
जी।
आप मेडिटेशन, प्राणायाम करो तो उससे भी आपको थोड़ा मेंटली रिक्रिएशन मिलता है, थोड़ी शांति मिलती है, आपका स्ट्रेस दूर होता है।
जी।
तो all these are also important.
जी।
और साथ में जैसे मैंने आपको काफ़ी कुछ बता दिया कि आपकी एज नॉट के मेनोपॉज के बाद ही आप डॉक्टर के पास तपास करो और सब कुछ सलाह लो।
जी।
अपनी थर्टी फाइव फोर्टी इयर्स के बाद में हर साल एक बार, जैसे हम लोग बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, एनिवर्सरी सेलिब्रेट करते हैं, तो उसी तरह हम औरतों को सलाह देते हैं कि साल में एक बार gynecologist के पास जाके सब चेकअप करवाओ, because we want that fit at forty, strong at sixty and independent at eighty.
जी। जी। जी।
ये हमारी एक स्लोगन है हमारा, और उसको हमने और आगे इलेबोरेट किया है।
टैगलाइन है। जी।
Fit at forty, fancy at fifty, strong at sixty, sexy at seventy, independent at eighty, naughty at ninety and healthy at hundred.
वाह। O, ji. वाह।
तो हम चाहते हैं कि हर औरत अपनी पीछे की ज़िंदगी में इस तरह से हमेशा फिट रहे, हिट रहे और पूरे समाज को हैंडल करती रहे, क्योंकि हम कहते हैं कि औरत एक फैमिली की धरी समान होती है।
<laughs> रहे। जी। समान होती है।
अगर मान लो घर में मेल मेंबर बीमार हो गया, यानी पापा बीमार हो गए तो चलेगा, पर मम्मी बीमार हो जाएगी तो पूरा सब कुछ डिस्टर्ब हो जाता है।
जी। तो नहीं चलेगा, बिल्कुल। डिस्टर्ब हो जाता है। जी।
तो हर औरत अपनी पोस्ट मेनोपोजल एज में यानी पीछे की ज़िंदगी में इस तरह हेल्दी रहे तो पूरे समाज को वो सुधार सकती है, पूरे फैमिली को हैंडल कर सकती है। नहीं तो फिर जो physical as well as economical burden आता है तो that is very difficult to bear by everyone.
तो बहुत ही अच्छी आज हमारी डिस्कशन हुई और बहुत ही अच्छा हमने आज हमारे चैनल के माध्यम के द्वारा हमने मार्गदर्शन दिया जो मेनोपॉज़ की समस्याएँ जो महिलाओं को होती है उसके बारे में हमने जानकारी दी और अनीता जी ने इतनी अच्छी डिटेलिंग में आज हमने हमें बताया है कि हमारा आज प्रोग्राम थर्टी मिनट्स की जगह फोर्टी फाइव मिनट्स तक पहुंच गया है। <laughs> तो बहुत ही अच्छा, ऐसे ही हम और नए विषय के साथ आपके साथ वापस उपस्थित रहेंगे। हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिएगा Facebook PAGE को और हमारे साथ जुड़े रहिए और हमें प्रोत्साहित करते रहिएगा। Thank you very much ma'am, आप आए इसके लिए और इतनी अच्छी जानकारी दी इसके लिए थैंक यू सो मच. फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।